अफगानिस्तान एक दक्षिन एशियाई देश है जो दक्षिनी एशिया के सीमान्त मिस्थित है भारत से पांच गुना छोटा है सर्दियों में अहां तापमान माइनस 30 डिगरी चला जाता है हिम टेंद्वा आम तोर पर आंस के रूप में जाना जाने वाला हिम टेंद्वा मध्य और दक्षिन एशिया परवत श्रंखलाओं का एक स्थानिय स्थानिक जानवर है यह अफगानिस्तान में अलपाइन और उप अलपाइन क्षेत्रों में निवास करता है बड़ी काली रोसेट धारियों वाला इसका मोटा सफेद ग्रे कोट अफगानिस्तान की खड़ी चट्टानी उंचे पहाडों के साथ पूरी तरह मेल खाता है मार्को पोलो भेड जब आप अफगानिस्तान के पहाड़ों में धूम रहें तो मार्को पोलो भेड पर नजर रखें ये अविश्वसनीय जानवर अरगाली भेड की एक प्रजाती है जिनका नाम प्रसिद्ध खोज करता मार्को पोलो के नाम पर रखा गया है उन्हें ज्यादा तर उनके लंबे और सरपिल सींगों से पहचाना जा सकता है मर्कोर वे एक बड़ी कैपरा प्रजाती हैं जो बकरियों के समान दिखती हैं और उनके अदवितीय घुंगराले सींग होते हैं वे अफगानिस्तान के पहाड़ी इलाकों के लिए अच्छी तरह से अनुकूलित हैं और उंचाई के बीच पाए जाते हैं वे दैनिक हैं और उन्हें देखने का सबसे अच्छा समय सुबह और देर दोपहर है जब वे सक्रिय होते हैं हिमालयन काला भालू अफगानिस्तान के जंगली इलाकों में आम एशियाई काले भालू की इन उप प्रजातियों में एक अनोखा काला कोट, हलका भूरा और उनकी च्छाती पर सफेद से हलके पीले रंग का अर्ध चंद्र होता है धारीदार लकड ये बग्घा, धारीदार लकड बग्घा, हीना जीन्स में एक मात्र मौजूदा प्रजाती है उन्हें लगभग खतरे में सूची बद्ध किया गया है क्योंकि उनकी दुनिया भर में आबादी कम है, जिसमें भारी गिरावट का अनुभव जारी है अगली तीन पीडियों में कमी आने की उम्मीद है धारीदार लकड बग्घे, उत्तरी और पूर्वी अफ्रीका, काकेशस, भारतिय उपर महाद्वीप, मध्य पूर्व और मध्य एशिया में पाए जाते हैं वे मुख्य रूप से सवाना, अर्ध रेगिस्तान और चट्टानी जाडियों में पाए जाते हैं गोल्डन इगल वे बाज की सबसे बड़ी और सबसे व्यापक रूप से वित्रित प्रजातियों में से एक है इस बात की बहुत अधिक संभावना है कि आप जंगल से घिरी और स्टेपी परिद्रिश्यों से घिरी रेगिस्तान जैसी परवत श्रंखला में एक सुनहरी चील पर अपनी नजरें गड़ा सकते हैं यूरियल शापो या अरकर के रूप में भी जाना जाता है यूरियल मध्य और दक्षण एशिया के मूल निवासी जंगली भेड की एक मध्यम आकार की प्रजाती है इसका अनोखा लंबा लाल भूरा कोट ठंड के मौसम में फीका पड़ जाता है लंबी पूँच वाले मर्मोट को गोल्डन मर्मोट भी कहा जाता है ये आम तोर पर अफगानिस्तान के पहाड़ी इलाकों में पाए जाते हैं जैसा की नाम से पता चलता है लंबी पूँच वाले मर्मोट अपेक्षा कृत लंबी पूँच वाली मर्मोट की प्रजातियां है